taxheal.com के यूट्यूब चैनल पर मैं CA satbir singh आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि Public Providend Fund में इन्वेस्टमेंट करने के क्या क्या फ़ायदे हैं और इसके लिए क्या प्रोसेस है। PPF पर इंटरेस्ट के रेट क्या है। PPF पर इंटरेस्ट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्वार्टरली बेसिस पर डिटरमिन किए जाते हैं, जैसे कि 1 जनवरी 2018 से 7.6% PPF के इंटरेस्ट रेट है। जो इंटरेस्ट है वह कैलेंडर मंथ के लिए, हर कैलेंडर मंथ के लिए कैलकुलेट किया जाता है और जो आपका मिनिमम बैलेंस होता है 5 तारीख से लेके महीने के एंड तक, उसके ऊपर यह इंटरेस्ट अमाउंट कैलकुलेट किया जाता है और ईयर एंड होने के बाद 31 मार्च को यह इंटरेस्ट PPF account में पे कर दिया जाता है। जो बैलेंस है मान लीजिए आपके अकाउंट में 6 मई को वो 1,40,000 है और 7 मई को आप 10,000 रुपया PPF account में डिपॉजिट कर देते हैं, तो जो बैलेंस है वो 1,50,000 हो जाता है। लेकिन यहाँ पे जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा मई मंथ के लिए वो 1,40,000 रुपीज़ के ऊपर कैलकुलेट होगा। इस प्रकार आपको यदि इन्वेस्टमेंट करनी है PPF में तो आप हर महीने के जो है वो 5 तारीख तक इन्वेस्टमेंट कर दें। PPF account को ओपन करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी है? PPF account को कोई भी इंडिविजुअल अपने नाम से भी ओपन कर सकता है और माइनर के नाम पे भी ओपन कर सकता है। किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस में अकाउंट ओपन किया जा सकता है। PPF account को हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली ओपन नहीं कर सकती है। इसी प्रकार ही नॉन रेजिडेंट इंडिविजुअल भी PPF account को ओपन नहीं कर सकते हैं और ज्वाइंट अकाउंट भी PPF के केस में ओपन नहीं किया जा सकता। PPF में इन्वेस्टमेंट लिमिट क्या है? PPF में आपको एक साल में कम से कम 500 रुपया जमा करना है और मैक्सिमम आप 1,50,000 रुपीज़ यानी कि 1.5 लाख रुपया तक जमा कर सकते हैं। अमाउंट जो PPF में आप जमा कराएंगे वो 5 रुपये के मल्टीपल में हो सकता है, यानी कि 505 रुपया, 510 रुपया। और जो मैक्सिमम इंस्टॉलमेंट्स हैं वो आप एक साल में 12 इंस्टॉलमेंट्स में यह अमाउंट जमा कर सकते हैं या फिर लमसम में भी यानी कि इकट्ठा अमाउंट भी आप साल के शुरू होने के साथ ही जमा कर सकते हैं। यदि कोई सब्सक्राइबर PPF account में यह अमाउंट जमा नहीं कर पाता है तो उस केस में वह डिफ़ॉल्ट के लिए फ़ीस पे कर सकता है 50 रुपया हर साल। और जो एरियर है यानी कि हर साल के लिए जो 500 रुपया कम से कम उसे जमा करना है PPF account में, वह पे कर सकता है। PPF account में इन्वेस्टमेंट करने की ड्यूरेशन क्या है? PPF account originally 15 years के लिए ओपन होता है, यानी कि 15 साल के लिए। उसके बाद आप अपने PPF account को एक्सटेंड कर सकते हैं 5 साल के ब्लॉक के लिए, यानी कि 20 साल, 25 साल, 30 साल।
आइए समझ लेते हैं कि यदि आप PPF में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको कितना पैसा मिल सकता है। मान लीजिए आप 2018 के बिगनिंग में पैसा इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं। आप PPF में मिनिमम 500 रुपीज़ तक इन्वेस्ट कर सकते हैं हर साल और मैक्सिमम 1,50,000 रुपीज़ तक पर एनम जो है आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। यदि आप 500 रुपीज़ पर एनम आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपका PPF का बैलेंस 14,160 रुपया 97 पैसे हो जाता है, यदि रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.6% पर एनम रहता है। लेकिन PPF के केस में सरकार इंटरेस्ट रेट हर 3 महीने बाद जो है रीसेट करती है। तो हमने इस एग्जांपल में अज्यूम किया है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 7.6% रहता है पर एनम और आप जो PPF की इन्वेस्टमेंट है वो हर साल के शुरू में ही कर देते हैं। मान लीजिए आप 60,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट करते हैं हर साल के शुरू होते हुए, तो इसके ऊपर आपको पहले साल के अंत में 4,560 रुपया मिलेंगे और आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट 64,560 रुपया हो जाती है। यह इन्वेस्टमेंट अगले साल आप फिर से 60,000 इसमें इन्वेस्ट करेंगे और जो टोटल इन्वेस्टमेंट बन जाएगी 1,24,560। इसके ऊपर आपको फिर से इंटरेस्ट मिलेगा और जो बैलेंस होगा 2019 के एंड में वह 1,34,026 रुपीज़ हो जाएगा। इस प्रकार ये आपके बैलेंस जो है वो बढ़ते जाएंगे, इवन if के आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो सेम रहती है, यानी कि 60,000, और 15 साल के बाद आपके पास तकरीबन 17 लाख रुपया हो जाएगा। इस प्रकार आपने जो 15 साल में इन्वेस्टमेंट की है हर साल 60,000 रुपया यानी कि 9 लाख रुपया, लेकिन इस पे PPF का जो ब्याज बन गया है वह है 7,99,315 रुपीज़। इस प्रकार आप PPF में जब इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 3 बेनिफिट तो सीधे सीधे मिल जाते हैं। एक तो आप जो ये कंट्रीब्यूशन करते हैं हर साल, ये इनकम टैक्स के अंदर सेक्शन 80C के अंदर आपको डिडक्शन मिलती है 60,000 रुपये की, यानी कि 1,50,000 तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहाँ तक आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं और अपने इनकम टैक्स को बचा सकते हैं। दूसरा, आपको जो PPF पे इंटरेस्ट मिलता है वह भी एग्जम्प्ट होता है, इस पर कोई TDS नहीं कटता, कोई आपको टैक्स नहीं देना होता। तीसरा बेनिफिट ये है कि ये जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वे आपके बैलेंस में ऐड हो जाता है ईयर एंड होने के बाद, और उसके बाद जब अगले साल का इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है तो जो पिछले साल का इंटरेस्ट है उसके ऊपर भी यह इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि कंपाउंडिंग इंटरेस्ट जो है वो आपको मिलता है। मान लीजिए आप हर साल सोचते हैं कि 1,50,000 रुपये तक की इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो आपके पास जो है 15 साल के बाद जो बैलेंस हो जाएगा वो 42,48,000 हो जाएगा। इस प्रकार आप अपने फाइनेंशियल ड्रीम पूरी तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं PPF की इन्वेस्टमेंट के साथ।
आइए जानते हैं कि PPF में इन्वेस्टमेंट करते हुए लोग कौन सी कॉमन मिस्टेक्स करते हैं। सबसे पहले तो लोग ये गलती करते हैं कि वो साल के शुरू में ही PPF में इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। दूसरा, वह जो इन्वेस्टमेंट भी करते हैं वह 1,50,000 रुपीज़ तक जो है नहीं इन्वेस्ट करते हैं साल के शुरू में ही, बल्कि हर महीना करके थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करते हैं, जिसकी वजह से कि उनका जो PPF का बैलेंस है वह कम हो जाता है। तीसरी जो गलती वह करते हैं वह यह कि जो PPF की इन्वेस्टमेंट है उसे इग्नोर करते हैं और दूसरे सोर्सेज में इन्वेस्ट कर देते हैं, जैसे कि इंश्योरेंस, म्यूचुअल फंड एक्सेट्रा। लेकिन यदि आप इस टेबल में देखते हैं और इस टेबल के अकॉर्डिंग अपनी कैलकुलेशन करते हैं तो आप पाएंगे कि PPF की इन्वेस्टमेंट best investment है आपकी retirement planning के लिए और आपके फ्यूचर के लिए भी। चौथी गलती जो लोग करते हैं वह यह है कि जो PPF में इन्वेस्टमेंट आप एक साल में कर सकते हैं वो 12 इंस्टॉलमेंट में जो है वो कर सकते हैं और 12 इंस्टॉलमेंट से ज़्यादा आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। जैसा कि यदि आप यहाँ 12 इंस्टॉलमेंट में 29,600 रुपीज़ पे कर देते हैं तो आप और इन्वेस्टमेंट इस साल के लिए PPF में नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार आपकी लिमिट तो थी 1,50,000 तक इन्वेस्ट करने की, लेकिन आपने 29,600 ही इन्वेस्ट किया इस साल। जो पांचवी मिस्टेक लोग करते हैं वह यह है कि वे फाइनेंशियल डिसिप्लिन नहीं होते हैं। जो इन्वेस्टमेंट उन्हें हर साल करनी चाहिए PPF के लिए वह उनसे स्किप हो जाती है या रेगुलरली मेंटेन नहीं कर पाते हैं। जो सिक्स्थ मिस्टेक लोग करते हैं वह यह है कि वे हर महीने के शुरू होने के 5 तारीख तक उन्हें इन्वेस्टमेंट कर देनी चाहिए PPF में, लेकिन वे नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से कि उनका जो PPF का बैलेंस होता है जो उनको 15 साल बाद मिलेगा वह कम हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति 15 साल के बाद भी अपने PPF account को कंटिन्यू रखना चाहता है तो इसके लिए उसे 16वें साल के ख़त्म होने से पहले पहले यह ऑप्शन एक्सरसाइज करनी है कि वह अपने PPF account को एक्सटेंड करना चाहता है 20वें साल तक के लिए। इसी प्रकार ही यदि वो 20 साल के बाद PPF account को कंटिन्यू रखना चाहता है तो 21वें साल के ख़त्म होने से पहले उसे ऑप्शन एक्सरसाइज करनी है कि वह अगले 5 साल के लिए यानी कि 25वें साल के लिए PPF account को कंटिन्यू रखना चाहता है। इसके लिए उसे फॉर्म H को फिल करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि कोई व्यक्ति अपने PPF account को एक्सटेंड करता है ब्लॉक पीरियड के लिए तो उस केस में वह पार्शियल विड्रॉल भी कर सकता है अपने PPF account से, लेकिन इस केस में उसे एक विड्रॉल ही हर साल अलाउड रहेगी और अगले 5 साल में जो टोटल विड्रॉ कर पाएगा वह उस अमाउंट का 60% से ज़्यादा नहीं हो सकती जो कि पीरियड के बिगनिंग में उसके पास पड़ी थी, ब्लॉक पीरियड के बिगनिंग में।
कोई व्यक्ति अपने PPF account पर लोन भी ले सकता है, लेकिन लोन इस बात पर डिपेंड करेगा कि PPF account की एज कितनी है और बैलेंस कितना पड़ा है स्पेसिफाइड डेट्स पर। यानी कि जब व्यक्ति PPF account में कंट्रीब्यूशन करता है तो उस साल के ख़त्म होने के बाद एक साल बाद वह PPF में से लोन ले सकता है, और जिस साल उसने PPF में कंट्रीब्यूशन किया है उस साल के ख़त्म होने के बाद 5 साल से पहले वह यह लोन ले सकता है। लेकिन लोन का अमाउंट कितना होगा ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि उसने किस साल लोन के लिए अप्लाई किया है। उससे जो 2 साल पहले उसके PPF account में बैलेंस पड़ा हुआ है सेकेंड ईयर के बाद, यानी कि उसका 25% जो है अमाउंट लोन का वो दिया जाएगा। इसके लिए व्यक्ति को Form D में अप्लाई करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। लेकिन कोई व्यक्ति नया लोन नहीं ले सकता PPF का जब तक कि वह पुराना PPF का लोन विद इंटरेस्ट जो है वो पे नहीं कर देता है। यदि किसी व्यक्ति ने माइनर के लिए PPF account open किया है तो वह लोन भी माइनर के लिए ही ले सकता है। लोन की रीपेमेंट किस प्रकार होगी और इंटरेस्ट कितना होगा? प्रिंसिपल अमाउंट जो है लोन का वह व्यक्ति को 36 मंथ्स के अंदर जो है वो रीपे करना है, यानी कि जिस महीने में लोन सैंक्शन किया गया है उसके नेक्स्ट मंथ से 36 मंथ्स के अंदर 36 महीने के अंदर यह लोन रीपे करना है। यह अमाउंट जो है वह लमसम में भी पे कर सकता है या फिर मंथली इंस्टॉलमेंट में भी पे कर सकता है। इन्हें उसे 36 मंथ्स के अंदर यानी कि 36 महीनों के अंदर रीपे करना है। जैसे ही लोन का जो प्रिंसिपल अमाउंट है वह फुल्ली रीपे हो जाएगा, उसके बाद व्यक्ति को इंटरेस्ट की पेमेंट करनी है, जिसके लिए कि उसे 2 महीने दिए जाएंगे। और जो इंटरेस्ट रेट होगा वह जो प्रिंसिपल अमाउंट है लोन का उसके ऊपर 2% इंटरेस्ट उसे पे करना होगा। यह इंटरेस्ट उस पीरियड से स्टार्ट हो जाएगा जब उसने लोन लिया है, उसके नेक्स्ट मंथ से लेकर जब वह लोन की रीपेमेंट करेगा उस महीने के लास्ट डे तक यह इंटरेस्ट उसे पे करना है। यदि लोन अमाउंट पूरी तरह से पे नहीं होता है या फिर पार्ट में पे होता है इन 36 महीनों के अंदर, तो उस केस में जो इंटरेस्ट है वह आउटस्टैंडिंग लोन अमाउंट पे कैलकुलेट किया जाएगा और इंटरेस्ट का रेट 6% पर एनम होगा। इस केस में 2% इंटरेस्ट नहीं चार्ज किया जाएगा। जो इंटरेस्ट है वह उस महीने से कैलकुलेट किया जाएगा जब उसने लोन लिया है, उसके नेक्स्ट मंथ से लेकर उस महीने तक जब तक कि लोन फुल्ली रिपे नहीं हो जाता। यदि कोई व्यक्ति प्रिंसिपल अमाउंट तो 36 मंथ्स के अंदर रिपे कर देता है लेकिन इंटरेस्ट का अमाउंट रिपे नहीं करता है, तो उस केस में सब्सक्राइबर का अकाउंट डेबिट कर लिया जाएगा।
कोई व्यक्ति PPF account से विड्रॉ कब कर सकता है? कोई भी व्यक्ति जिस साल उसने PPF में कंट्रीब्यूशन किया है उस साल के 5 साल के बाद PPF account से विड्रॉ कर सकता है, लेकिन एक साल में एक ही विड्रॉल अलाउड है। इसके लिए व्यक्ति को फॉर्म C apply करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। मैक्सिमम PPF का अमाउंट जो विड्रॉ किया जा सकता है वह उस अमाउंट से ज़्यादा नहीं हो सकता जिस साल उसने विड्रॉल के लिए अप्लाई किया है उससे 4 साल पहले उसके पास जो बैलेंस पड़ा हुआ था PPF में उसका 50% अमाउंट, या फिर जिस साल उसने अप्लाई किया है विड्रॉल के लिए उससे पिछले साल उसके पास जो PPF का अकाउंट में जो बैलेंस पड़ा हुआ है, इन दोनों में से जो भी कम होगा। यदि व्यक्ति ने लोन लिया हुआ है जिसका अमाउंट के अनपेड है, यानी कि उसने पे नहीं किया है, तो यह अमाउंट भी रिड्यूस किया जाएगा और उसके बाद उसकी एलिजिबिलिटी को कैलकुलेट किया जाएगा। इसके अलावा कोई भी व्यक्ति 15 साल के बाद पूरा पैसा अपने PPF के अकाउंट से निकाल सकता है। यदि किसी व्यक्ति ने माइनर के लिए PPF account को ओपन किया है तो उस केस में जो विड्रॉ कर सकता है वह PPF account से, वह सिर्फ माइनर के पर्पज़ से ही उस फंड को यूज़ कर सकता है। क्या PPF account की प्री मैच्योर पेमेंट की जा सकती है? जी नहीं, PPF account की 15 साल से पहले प्री मैच्योर जो क्लोज़र है वो अलाउड नहीं है। लेकिन यदि PPF account को 5 साल हो गए हैं तो उस केस में जो प्री मैच्योर पेमेंट है वो अलाउड है, यानी कि इसके लिए गंभीर बीमारियों का होना या फिर account holder, spouse, dependent children या फिर पेरेंट्स को लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ होनी चाहिए और इसके लिए कॉम्पिटेंट मेडिकल अथॉरिटी का जो डॉक्यूमेंट्स है वो लगेंगे। इसके अलावा प्री मैच्योर पेमेंट अलाउड है यदि अकाउंट होल्डर हायर एजुकेशन लेना चाहता है या फिर यदि माइनर के लिए यह अकाउंट ओपन किया गया है और उसकी हायर एजुकेशन के लिए पैसा चाहिए, भले ही यह हायर एजुकेशन इंडिया में हो या फिर इंडिया से बाहर हो। लेकिन यदि कोई व्यक्ति प्री मैच्योर क्लोजर करवाता है अकाउंट का तो उस केस में उसे जो इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा वो 1% कम दिया जाएगा, यानी कि नॉर्मली जो उसे इंटरेस्ट रेट मिलना था उससे 1% कम करके उसे इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा। जैसे कि आप अपनी टेबल में रेफ़र कर सकते हैं कि किसी व्यक्ति ने 2006-7 में 1000 रुपीज़ डिपॉजिट कराया था, नॉर्मल इंटरेस्ट रेट उसे 8% मिलना था, लेकिन क्योंकि वह प्री मैच्योर क्लोजर करवा रहा है तो इसलिए उसे 7% इंटरेस्ट रेट मिलेगा और जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है वो 1070 हो जाएगा। इसी प्रकार ही जो नेक्स्ट ईयर्स के इंटरेस्ट रेट है वो कैलकुलेट किए जाएंगे।
PPF account open करने के इनकम टैक्स के अंदर क्या बेनिफिट है? इनकम टैक्स के अंदर जो भी आप कंट्रीब्यूशन करते हैं PPF account में 1.5 लाख रुपया तक पर एनम, वह आपको 80C के अंदर जो है डिडक्शन मिल जाती है। इसके अलावा PPF का जो इंटरेस्ट एनुअली आपको मिलता है उस पर भी कोई इनकम टैक्स नहीं लगता, वह इनकम टैक्स से एग्जम्प्ट होता है। PPF account में नॉमिनेशन की फैसिलिटी भी अवेलेबल हो जाती है, यानी कि यदि सब्सक्राइबर की डेथ हो जाती है तो पैसा किसको मिलेगा इसे आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, या एक बंदे के नाम से भी किया जा सकता है या फिर एक से ज़्यादा बंदों के नाम से भी। नॉमिनी जो है अकाउंट को ओपन करने के टाइम भी किया जा सकता है या फिर अकाउंट को ओपन करने के बाद भी नॉमिनेशन किया जा सकता है। इसके अलावा नॉमिनीज़ का जो शेयर है वो भी सब्सक्राइबर डिफाइन कर सकता है कि किस नॉमिनी को कितने परसेंट PPF का अमाउंट मिलेगा। इसके लिए आपको Form E जो है वो फिल करना है। यदि आप नॉमिनेशन चेंज करना चाहते हैं तो Form F आपको फिल करना है, जिनके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिए गए हैं। यदि सब्सक्राइबर की डेथ हो जाती है तो पेमेंट किस प्रकार होती है PPF से? यदि सब्सक्राइबर की डेथ हो जाती है तो PPF की पेमेंट नॉमिनी को दी जाती है। यदि कोई नॉमिनेशन नहीं है तो उस केस में लीगल हेयर्स को PPF की पेमेंट की जाती है। यदि नॉमिनी माइनर है तो उस केस में कॉम्पिटेंट कोर्ट गार्डियन को अपॉइंट करता है और उसे पेमेंट की जाती है। यदि कोई गार्डियन अवेलेबल नहीं है तो उस केस में जो माइनर का पेरेंट्स होते हैं उनमें से किसी एक को PPF की पेमेंट की जाती है। यदि वह पेरेंट्स अलाइव नहीं है, जीवित नहीं है, तो माइनर के गार्डियन को पेमेंट की जाती है। इसके लिए Form G को फिल किया जाता है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। PPF account आप एक बैंक की ब्रांच से दूसरी बैंक की ब्रांच में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यह जो सर्विस है free of charge normally banks के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। जो PPF का अकाउंट होता है उसे किसी भी कोर्ट के ऑर्डर के अंतर्गत अटैच नहीं किया जा सकता। PPF account open करने के लिए आपको क्या करना होगा? PPF account open करने के लिए आपको Form A के अंदर एप्लीकेशन देनी होगी और इसके साथ ही आपको इनिशियल सब्सक्रिप्शन अमाउंट भी देना होगा जो कि मिनिमम 500 रुपीज़ है। Form A का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। इसके अलावा आपको जो डिपॉजिट करना है PPF account में वह Form B में डिपॉजिट करना है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यह कंट्रीब्यूशन PPF में आप कैश के थ्रू कर सकते हैं, क्रॉस चेक के थ्रू, ड्राफ्ट या फिर पे ऑर्डर के थ्रू भी कर सकते हैं। लेकिन यदि आप आउटस्टेशन चेक या फिर इंस्ट्रूमेंट देते हैं तो उस केस में कलेक्शन चार्ज ही लगेंगे और जिस दिन वह चेक रियलाइज़ हो जाएगा उसी दिन यह माना जाएगा कि आपने PPF में डिपॉजिट किया है।
जब मैंने PPF account open किया था तो मैं रेजिडेंट था, लेकिन बाद में मैं नॉन रेजिडेंट बन गया, तो क्या मेरा PPF account close किया जाएगा? इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने पहले इंस्ट्रक्शन इशू की थी कि यदि किसी NRI का PPF account है और बाद में वह व्यक्ति नॉन रेजिडेंट बन जाता है तो उस केस में उस अकाउंट को क्लोज कर हुआ माना जाएगा। लेकिन अभी सरकार ने इस डिसीज़न को पेंडिंग किया है, इसलिए NRIs भी PPF account को होल्ड कर सकते हैं। आज की फाइनेंस न्यूज़ आपको कैसी लगी इसके बारे में कृपया लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। टैक्स और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारी न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।